बदलना कौन चाहता है? मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस नए साल पर हम प्रवेश कर चुके हैं। आज है सेकेंड ऑफ जनवरी और आज हम आपके पर्सन की वर्तमान भावनाओं पर ही रीडिंग करने वाली है वाले हैं सॉरी। तो क्या है इस व्यक्ति की वर्तमान भावनाएँ, ये व्यक्ति अभी कैसे माहौल में है, इसकी फीलिंग्स कैसी है, ये व्यक्ति क्या सोच रहा है, ये व्यक्ति कैसा महसूस कर रहा है, इसका दिमाग क्या कहता है, इसका दिल क्या कहता है, तमाम बातें, यानी कि वर्तमान फीलिंग में एट प्रेजेंट जब आप आ, इस समय उस व्यक्ति के बारे में सोच रहे हो, है ना, इस व्यक्ति के लिए रीडिंग देख रहे हो, तो वो व्यक्ति क्या और कैसे माहौल में है, अवस्था में है, इसी को हम कहते हैं करंट एनर्जीज या फिर currentfeelings. तो चलिए आज आपको उनका राशि चुनना है। दो पाइल मैंने रखे हैं और दो पाइल के साथ साथ दो स्टोन भी मैंने रखे हैं। तो आप या तो राशि से उनका पाइल सेलेक्ट कर सकते हो या फिर स्टोन के द्वारा भी आप पाइल सेलेक्ट कर सकते हो। तो क्या है हमारे पाइल नंबर वन में? <clears throat> मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, एरिस, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो और वर्गो। ये है हमारा पाइल नंबर वन। मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, pile number one ये है। और इसमें है ग्रीन कलर का एक स्टोन, ठीक है, हरा कलर का ये स्टोन है, आप इसे चुन सकते हो। टू में है तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius और पाइसेस। ये है हमारा पाइल नंबर टू, जिसमें मैंने रखा हुआ है लाल कलर का ये रेड स्टोन, ठीक है। तो गाइस प्रेयर्स, मैनिफेस्टेशन, अच्छा ट्रस्ट, भरोसा, उम्मीदें, इन सारी चीज़ों को जोड़कर एक चीज़ बनता है, वो है पॉजिटिविटी। तो पॉजिटिविटी के साथ ही जो है आपको अपना पाइल सेलेक्ट करना है। तो चलिए इतना कहते हुए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट हम पाइल नंबर वन से। तो ये है पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी चुना है मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या विद दिस ग्रीन स्टोन। देखते हैं आपके पर्सन की वर्तमान भावनाओं में आखिर क्या है, क्या छुपा हुआ है। <coughs> पहला ही जो कार्ड आ गया है हेरोफेंट का आया है। बहुत ही ब्यूटीफुल इस व्यक्ति की वर्तमान भावना जो है नजर आई है, करंट सिचुएशन, currentfeelings नजर आई है। पहला ही मेजर अरकाना हेरोफेंट जो होता है मनपसंद के इंसान के साथ जीवन के बंधन को बांधना, जिससे हमने जो है दिल लगाया, जिसके साथ रिश्ता बनाया, जिसके साथ प्यार किया, जिसको प्रपोज किया, उस व्यक्ति के साथ ही जो है आने वाला समय ताउम्र पूरी जिंदगी बिताने की ख्वाहिश, यानी कि लव मैरिज का कार्ड विथ स्पिरिचुअल अवेकनिंग का मैसेज होता है। ये हेरोफेंट की एनर्जी बहुत ही उम्दा। Three of water, nine of earth, nine of pentacles की एनर्जी आई है। Eight of fire, bottom of the deck में टेन ऑफ कप्स की एनर्जी आई है गाइस। चलिए इस डेक से भी हम एनर्जीज को मैच करने की कोशिश करेंगे। वाटर साइन सबसे ज़्यादा है आज। नाइन ऑफ अर्थ आपकी एनर्जी आई है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स। आपके बारे में डेफिनेटली बहुत सोचता है ये व्यक्ति, अभी भी सोच रहा है। जब मैं इस कार्ड को सफल कर रही हूँ, ये व्यक्ति आपके बारे में सोच रहा है। जब आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो, ये व्यक्ति आपके बारे में सोच रहा है, आपके गुणों के बारे में सोच रहा है, आपकी खूबियों के बारे में सोच रहा है, आपके अच्छेपन के बारे में सोच रहा है। टेन ऑफ सोर्ड्स, फिर धोखा क्यों दिया? <laughs> फिर धोखा क्यों दिया भाई साहब? Ace of cups, world, three of swords bottom of the deck में निकल कर आया है। तो चलिए गाइज साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने कहा आज टॉरस वालों के लिए ये रीडिंग बहुत खास हो सकती है क्योंकि हेरोफेंट मेजर अरकाना होता है। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि अर्थ साइन, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि fire sign, Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु, मेष राशि। साथ ही साथ बहुत कम लोगों के लिए एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। हालाँकि दो कार्ड्स तो आए हैं। तो गाइज इस व्यक्ति की वर्तमान काल में, वर्तमान सिचुएशन में ये व्यक्ति क्या और कैसा महसूस कर रहा है, ये हमें जानना है। नया साल लग चुका है, आज है पहला मंथ, जनवरी का मंथ और तारीख है दो। तो कैसा है इस व्यक्ति की भावना आपके प्रति? तो सबसे पहले जो कार्ड निकल कर आया था वो था हेरोफेंट का कार्ड। कहीं ना कहीं ये व्यक्ति बहुत इच्छुक है, कहीं ना कहीं ये व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा इस संबंध को मजबूती देना चाह रहा है। कहीं ना कहीं ये व्यक्ति इस रिश्ते को जो है बेजोड़ तरीके से जोड़ना चाह रहा है। इस व्यक्ति की इच्छाएं, ख्वाहिशें कहीं ना कहीं आपके साथ जुड़ने पर जो है टिकी हुई नजर आती है। ये व्यक्ति आपसे प्यार कर रहा है, क्योंकि हेरोफेंट ऐसे ही नहीं आया है। अगर ये व्यक्ति आपसे प्यार ही नहीं कर रहा तो ये व्यक्ति क्यों आपके साथ लॉन्ग टर्म, बहुत लंबा रिश्ता रखने की चाहत रख रहा है, या आपके साथ कैसे भी करके आपके साथ जीवन को जोड़ना या आपके साथ मैरिज करना, इस तरीके की इच्छा ये व्यक्ति क्यों रख रहा है अगर इसको आपके साथ प्यार ही नहीं है, या अगर ये व्यक्ति आपके लिए कुछ महसूस ही नहीं कर रहा। मैंने कहा ना, वाटर साइन सबसे ज़्यादा आज आया है, इस डेक से भी जो है एस ऑफ कप्स आ चुका है। तो पहले ही जो है इसकी वर्तमान भावनाओं में आपके साथ रिश्ते को मजबूती देना, आपके साथ, क्योंकि ये लॉयल्टी का भी कार्ड होता है कि अब जितना भी मैंने ट्रस्ट ब्रेक कर दिया है, अब तक मैंने जितना भी उसका भरोसा तोड़ा है, ठीक है कोई बात नहीं, अब जो है मैं वैसा नहीं करूँगा या नहीं करूँगी, मैं खुद को बदलूंगी, मैं खुद को चेंज करूँगी या चेंज करूंगा, वफादार रहूंगा इस रिश्ते के साथ, उस इंसान के साथ मैं वफादार रहूंगा। तो इस तरीके की एक बहुत ही अच्छी जो है सोच के साथ जो है ये व्यक्ति कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहा है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपसे कहा नाइन ऑफ अर्थ की एनर्जी आई है जो बिल्कुल आपके आपके उन तमाम अच्छाई को दिखाता है या आपके गुणों को दिखाता है, जिस गुणों को लेकर ये व्यक्ति कायल है। इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं अंदाज़ा तो इस बात का हो चुका है कि लोग बहुत हैं, दुनिया में भीड़ बहुत है, ऐसा नहीं है कि हमें जीवन साथी नहीं मिल सकता, ऐसा नहीं है कि हमें खूबसूरत लोग नहीं मिलते, ऐसा नहीं है कि हमें प्यार करने वाले नहीं मिलते। बहुत से लोग हमारे आगे पीछे होते हैं, टकराते रहते हैं, मिलते रहते हैं, पर क्या आप जैसा कोई है? क्योंकि नाइन ऑफ पेंटिकल्स उसी इंसान की एनर्जी होती है जिसके जैसा दूसरा कोई हो नहीं सकता, या जिसके अंदर जो क्वालिटीज हम देखते हैं वो क्वालिटीज किसी और के अंदर हमें दिखती नहीं है। तो आपको ये व्यक्ति उसी नज़र से देखता है कि इतना अच्छा जो है गुणों वाला व्यक्ति है, इतना अच्छा जीवन साथी जो है बनाने के जो है सारे के सारे गुण इसके अंदर है, तो इस इंसान को जो है मैं पाना चाहता हूँ, इस इंसान को मैं अपना जीवन साथी बनाना चाहता हूँ। तो एक तो आपके अंदर सारे लक्षण और अच्छाई दिखती है इस व्यक्ति को, और ऊपर से जो है आपको ही अपना जीवन, क्योंकि ये परफेक्ट लाइफ पार्टनर वाली एनर्जी होती है और परफेक्ट लाइफ पार्टनर के साथ ये व्यक्ति मैरिज करना चाह रहा है, तो आप सोच लो कि ये व्यक्ति इसकी इच्छाओं में क्या शामिल है। इसकी इच्छाओं में आपको पाना और आपके साथ ज़िंदगी बिताना, ये दो चीज़ें हैं जो ये अभी वर्तमान काल में जो है बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करता हुआ नजर आया है। पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ आपकी अच्छाई के बारे में आपके साथ कैसे जो है ज़िंदगी अब आगे बढ़ाए इसके बारे में सिर्फ ये सोच रहा है, या आपके आपकी ही तारीफ़ों में जो है ये व्यक्ति आपके ही गुणों में ये व्यक्ति डूबा हुआ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि यहाँ पर तस्वीर कुछ और भी है और तस्वीर है धोखे की तस्वीर। टेन ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर कहीं ना कहीं इसके इस इच्छा को पूरा होने से रोक रहा है गाइज। ये व्यक्ति आपको अपना बनाना चाह रहा है, पर इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं अपना किया हुआ वो धोखा बार बार याद आ रहा है। आप जानते हो ना कि हर इंसान एक सेकंड में पता नहीं हजारों पता नहीं कितने सारी चीज़ें सोचता रहता है। हम इंसान, हमारे इंसान, हम इंसानों के दिमाग जो है इस स्पीड से जो है काम करती है। अभी इस बारे में सोच लिया, कुछ पल बाद बाद में हम किसी और टॉपिक के बारे में सोच रहे होते, एक ही पल बाद में किसी और इंसान के बारे में सोच रहे होते। तो आप सोचो कि ये व्यक्ति भी एक ही पल में आपके साथ आपको पाना और आपको अपना बनाने के बारे में सोच रहा है, तो उसी पल जो है इसकी ये सारी उम्मीदें दम तोड़ देती है जब इसे याद आता है अपने द्वारा दिया गया वो धोखा, जिस धोखे को जब ये नहीं भूल पाया तो आप कैसे भूल पाओगे। इस व्यक्ति को इस बात का बहुत डर है कि शायद आप भी नहीं भूल पाए हो। इस व्यक्ति ने जितना बुरा कंडीशन आपका किया है, इस व्यक्ति ने जितना बुरा <clears throat> दर्द आपको दिया है, वो इसके जहन में भी बार बार आता है। और इसका जो रहा सहा बचा कुचा जो एक ख्वाहिश है ना कि एक बार अगर सपोज मुझे चांस मिल जाए तो कैसा रहे, तो ये जो बची खुशी जो इसकी ख्वाहिशें होती है वो भी दम तोड़ जाती है जब ये अपने पास्ट में किए गए इन गद्दारी को, इन धोखों को, या आपके साथ डिसलॉयल होने का या आपके साथ लॉयल्टी ना निभा पाने का जब ये व्यक्ति सोचता है तो दम तोड़ जा, जाता है इसका हर सपना, हर ख्वाहिश जो आपके साथ जुड़ा हुआ है। तो पास्ट में देखो हुआ है, टेन ऑफ सोर्ड्स वही वार होता है जो वार आपको इसने दिया है या फिर आपके साथ इस व्यक्ति ने यही सारी चीज़ें की है, जिसे हम कुछ भी नाम दे सकते हैं, धोखा कह दो, झूठ कह दो, फरेब कह दो, भरोसे पर कायम ना रह पाना कह दो, रिश्ते को तोड़ देना कह दो, गद्दारी करना कह दो, कोई भी नाम आप दे सकते हो इस कार्ड को, क्योंकि ये तो हुआ ही है। आपके भरोसे को चकनाचूर इस व्यक्ति ने किया है। और आज देखिए इसी धोखे के बदौलत इसने एक ऐसे इंसान को खो दिया है जो इंसान इनके लिए बिल्कुल आज की डेट में परफेक्ट ये व्यक्ति महसूस कर रहा है आपको। अब देखो बात करते हैं, आया है यहाँ पर एट ऑफ फायर का कार्ड, और एट ऑफ फायर का कार्ड क्या बता रहा है, इसकी वर्तमान भावनाओं में सबसे ज्यादा जो इच्छा है वो है आपको, आपके साथ जो एक बातचीत का जो माध्यम कटा है अभी आप दोनों के बीच में, जो अभी कांटेक्ट ब्रेक हुआ है, नो कांटेक्ट जैसा चीज अभी आप दोनों के बीच में चल रहा है, ये दिख रहा है। तो इसकी सबसे बड़ी भावना अभी यहाँ पर ये है कि कैसे भी करके आपके पास पहुंचे, आपको कांटेक्ट में लेकर आए, आपके साथ जो संपर्क संपर्क विहीन हुआ है ये व्यक्ति, कॉन्टैक्टलेस जिसे हम कहते हैं संपर्क विहीन होना। तो ये व्यक्ति उस कॉन्टैक्ट को फिर से दोबारा बनाना चाहता है। अब ये क्या, कैसे करेगा? अब ये कॉन्टैक्ट डायरी में, फ़ोन की डिक्शनरी में, फ़ोन की डायरी में ये आपके नंबर को ढूंढेगा, या जब जिसने आपको ब्लॉक किया है उस ब्लॉक लिस्ट से आपको अनब्लॉक करेगा। आपके नंबर को जो है इस व्यक्ति ने अपनी डायरेक्टरी से ही, अपने फ़ोन के लिस्ट से ही, कॉन्टैक्ट से ही हटा दिया है, तो वो कैसे करके आपके नंबर को हासिल करेगा। मतलब इन सारे जुगाड़ में ये व्यक्ति जो है लगना चाहता है, क्योंकि इसे आपके साथ जो है टॉकिंग टर्म्स में आना है। टॉकिंग टॉकिंग टर्म्स का मतलब बात करना है आपके साथ, है ना। एक ऐसा रिलेशनशिप ये व्यक्ति आपके साथ बनाना चाहता है कि आप जो है जो इनसे बिल्कुल अलग हो चुके हो या आउट ऑफ कॉन्टैक्ट हो चुके हो, ये वो बेस बनाना चाहता है। This person wants to release the blockages. Blockages जो भी था उस ब्लॉकेजेस को ये व्यक्ति अब रिलीज करना चाहता है, हटना चाहता है। आपके संपर्क में ये व्यक्ति आने की जो है बहुत ज़्यादा इच्छा है, currentfeelings में दिख चुकी है। साथ ही साथ वर्ल्ड का कार्ड घूमा है और वर्ल्ड का कार्ड क्या बताता है, जर्नी है, डेफिनेटली है। एक ऐसा अंतहीन जर्नी आप दोनों का है जिसे रोका जा सकता है, जिसे थोड़ी देर के लिए थाम कर रख सकते हैं, जिसे जो है हम पाउज कर सकते हैं, पर एक ऐसा अंतहीन आप दोनों का सफ़र है जिसे कभी फुल स्टॉप नहीं लग सकता। इस कार्ड का मतलब ही यही होता है कि तुम दोनों जो है एक ही जर्नी में, एक ही साइकिल में घूम रहे हो, कभी बिछड़ रहे हो, कभी मिल रहे हो, कभी कॉन्टैक्टलेस हो रहे हो, कभी प्यार का अनुभव कर रहे हो तो कभी धोखा दे रहे हो। ये तो ये तो एक साइकिल का एक असर है जो इस व्यक्ति ने आपके साथ किया है। पर इसमें, इस जर्नी में कहीं पर भी देखो आपको दिखेगा फुल स्टॉप नहीं है। इस साइकिल में, इस चक्र में आपको फुल स्टॉप नहीं दिखेगा, ये राउंड राउंड घूमता ही चला जा रहा है। यानी कि आप दोनों की जिंदगी भी ऐसे ही घूमेगी और एक समय ऐसा आएगा जब आप दोनों को मंजिल मिलेगी, आप दोनों ठहर जाओगे, आप दोनों एक दूसरे के साथ होगे, है ना। तो एक ऐसा सफर तो डेफिनेटली कोई भी साइकिल ऐसे घूमेगा तो आकर एक बार तो इस पॉइंट में पहुंचेगा ना, है ना। तो आप भी यहाँ पर पहुंचोगे, ये व्यक्ति भी यहाँ पर पहुंचेगा। उसे ही हम कहते हैं लाइफ साइकिल का डिफरेंट पड़ाव, डिफरेंट पाथ, डिफरेंट रास्ता, जहाँ पर कुछ भी होता रहता है। कभी साथ हो जाते हो, कभी दूर हो जाते हो, कभी पास हो जाते हो, कभी रूठ जाते हो, कभी मनाना पड़ता है, कभी इतनी दूरी आ जाती है कि भरोसा ही नहीं होता कि क्या ये व्यक्ति मेरे जीवन का हिस्सा भी है या नहीं। पर आपके जीवन का ही ये व्यक्ति हिस्सा है और ये आप इनके जीवन का हिस्सा हो। वर्ल्ड का कार्ड यही बताता है। कई लोग हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस में रहता है, कोई कई लोग हो सकता है कि अब्रोड रहता है या अब्रोड शिफ्ट हो गया है या कहीं और दूर चला गया है, पर जहाँ पर भी है आप दोनों का कर्मा साइकिल जो है यहाँ पर एक साथ जुड़ा हुआ है। और ये अभी इन चीज़ों में जो है देखो डिफरेंट तरीके के जो है विजुअलाइजेशन आपके पर्सन को दे रहा है। कभी व्यक्ति को अपना ही धोखा याद आता है तो कभी आपके लिए प्यार बहुत ज़्यादा उमड़ता है, प्यार महसूस करता है, कैसे करके आपको अपना बनाए, इस धुन में ये व्यक्ति लगा लगा रहता है। तो साइकिल इसे ही कहते हैं जहाँ पर इमोशंस जो है बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन होता है, सिचुएशन अप एंड डाउन होता रहता है, है ना, मिलने बिछड़ने का खेल होता रहता है। तो इस जर्नी में आप हो तो आप लोग बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, आप लोग डाउट में मत रहो, आप लोग वरी मत करो, क्योंकि यही साइकिल है जो आप दोनों को करीब लेकर भी आएगी और उसका प्रोसेस यहाँ पर स्टार्ट भी हो चुका है, क्योंकि हमें एट ऑफ वैंड्स यानी कि कम्युनिकेशन का जो द्वार होता है वो खुल चुका है। साथ ही साथ जहाँ पर एक तरफ इस व्यक्ति को इस रिश्ते में उम्मीद नजर नहीं आ रही, इस रिश्ते को हमेशा के लिए इस व्यक्ति ने जो है खो दिया है, डेड डेड एंड पर पहुंच चुका है ये रिश्ता, इस तरीके से ये व्यक्ति सोचता है। तो वहीं पर थ्री ऑफ सोर्ड्स जब भी जो है अपने धोखे को याद कर रहा है, इसका खुद जो है दिल जो है बहुत तेज कह लीजिए या तेज रफ्तार से धड़कता है, या इस व्यक्ति का दिल चैन की सांस नहीं ले पा रहा, इस व्यक्ति का दिल खुद को जो है माफ़ नहीं कर पा रहा, काबिल तारीफ नहीं है। इस व्यक्ति ने जो भी आपके साथ किया है वो काबिल तारीफ बिल्कुल भी नहीं है और ये बात इस व्यक्ति को भी पता है। थर्ड पार्टी भी है गाइस, कुछ लोगों के लिए थर्ड पार्टी की वजह से धोखा हुआ है, तो कुछ लोगों के लोगों को दिखता है कि इसके खुद के बुरे कैरेक्टर या बुरे स्वभाव की वजह से आपके साथ धोखा हुआ है। तो जो भी है इन सारी चीज़ों का रिग्रेट है। रिग्रेट क्यों है? क्योंकि ईश्वर यहाँ पर देखिए ऊपर है, ईश्वर इस व्यक्ति को हर चीज़ का एहसास करवा रही है, आपका एहसास करवा रही है कि आप क्या हो और इसने क्या खोया है और आपके साथ इसने क्या किया है, उन चीज़ों का भी एहसास करवा रही है। साथ ही साथ ये ईश्वर ये भी कह रही है कि आप दोनों एक दूसरे का जीवन हो, एक दूसरे का भरोसा हो, आप दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ शख्स हो, है ना, और आप दोनों को एक साथ जिंदगी बितानी भी है। तो ten of cups bottom of the deck में आया है, ये इस व्यक्ति की सबसे बड़ी भावना, सबसे ऊंची भावना है, मास्टर कार्ड में आया है, जो ये बता रहा है कि टेन ऑफ वाटर यानी कि सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि। संतुष्टि किसमें? संतुष्टि आपके साथ, आपके साथ परिवार बसाने में संतुष्टि है, आपके साथ जिंदगी के हर दुख सुख को बांटने में संतुष्टि है, आपके साथ रूखा सूखा खाकर भी बस प्यार वहां पर हो उसमें भी संतुष्टि है, आपके साथ अच्छे छोटे छोटे बच्चे हो उसमें भी इस व्यक्ति को संतुष्टि है। यानी कि टेन ऑफ कप्स ये व्यक्ति महसूस कर रहा है, आपके साथ महसूस कर रहा है। एक ऐसा इंसान जो परफेक्ट है उसके साथ अगर घर बसाने को मिल जाए तो फिर लाइफ में और क्या चाहिए। तो इस तरीके की फीलिंग इसके मन के अंदर जागृत हो रही है। पर कहीं ना कहीं दो कार्ड्स ऐसे आए हैं जो इस व्यक्ति को वो हिम्मत नहीं करने दे रहे गाइज। ये व्यक्ति कहीं ना कहीं घबरा रहा है अपने ही करतूतों कह लीजिए अपने ही एक्शन की वजह से ये व्यक्ति घबराया हुआ है और डरा हुआ है कि कहीं मेरा ये जो सोच है या सपना है उसके विपरीत तो मेरा पार्टनर नहीं सोच रहा, क्या पता उसको मेरा ये प्यार समझ में ना आए, मेरा रिग्रेट समझ में ना आए, क्या पता वो सिर्फ मेरा धोखा ही देख रहा हो, क्या पता उसे सिर्फ मेरा मेरे द्वारा दिया गया दर्द ही नजर आ रहा हो, मेरे अंदर जो बदलाव हो रहे हैं क्या पता वो उसे देख ना पाए, वो उसे मुझे माफ़ ना कर पाए। तो कहीं ना कहीं उम्मीदें ज़्यादा है आपको लेकर और एक्सपेक्टेशंस आपको लेकर ज़्यादा है, आपके साथ रिश्ते बसाने बनाने की है, पर कहीं ना कहीं वो एक्सपेक्टेशंस क्या होता है, मिट्टी में मिल जाता है जब इसे आता है याद अपना किया हुआ धोखा। तो बहुत जल्दी एस ऑफ कप्स का कार्ड आया है। मुझे लग रहा है कि ये व्यक्ति डेफिनेटली आपके साथ न्यू बिगनिंग करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि इसे अपना काम करने देना है आपको, ये काम कर कर ही रहेगा, है ना। तो न्यू बिगनिंग ये व्यक्ति चाह रहा है, होगा भी। कैसे होगा? कम्युनिकेशन के द्वारा होगा। और शायद इस न्यू बिगनिंग में आ, सबसे पहली जो बात होगी वो बात धोखे को लेकर ही होगी आ, कि किस वजह से हुआ है ये धोखा, किस कारण से इन्होंने आपके साथ ऐसा किया है। उसके बाद ही जो है दूसरी चीज़ें होंगी, जैसे कि आपके साथ पार्टनरशिप करने की बात यहाँ पर आई है, है ना, आपके साथ घर बसाने की बात आई है, आपके साथ संबंध को मजबूत बनाने की बात यहाँ पर आई है। थ्री ऑफ कप्स यहाँ पर आया है, जो बार बार three of cups and three of swords दोनों ही थर्ड पार्टी को इंडिकेट कर रही है। पर मैं देख रही हूँ कि वक्त के साथ, समय के साथ, समय एक ऐसा पलटी मार रहा है आप दोनों के रिलेशनशिप में कि थर्ड पार्टी जो है अपने आप जो है खिसक जाएगी गाइज। पाइल नंबर वन अपने आप निकल जाएगी आप दोनों के रिलेशनशिप से, तो बेफिक्र हो जाओ, क्योंकि इस साइकिल की वजह से ही ये सारी चीज़ें हो रही है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं और क्या है इनकी एनर्जी से क्या है। फोर्थ चक्रा हार्ट चक्रा प्रॉब्लम है गाइस, पर ये खुलने का कार्ड होता है। आप जानते हो कि कुछ चीज़ें ऐसी होती है, कुछ बातें ऐसी होती है जिसे मन चाह रहा होता है, दिमाग चाह रहा होता है, पर वो चीज़ें निकल नहीं पाती, वो मन के अंदर ही कैद होकर रह जाती है। इस व्यक्ति को बहुत ज़्यादा देखो, ऑलरेडी थ्री ऑफ सोर्ड्स यहाँ आया था ना, जो दिल के दुखन को, दिल के दुखने को दिखाता है, दिल के जो है टुकड़े हो जाने को दिखाता है, दिल में जो है शांति ना होने को दिखाता है, मन हमेशा बेचैन रहने वाला, मन में हमेशा अपना ही अपराध जो है चीख चीख कर इस व्यक्ति को ये कहता है कि तुम एक बहुत बड़े अपराधी हो, तुमने किसी के ज़िंदगी को, दिल को खिलौने की तरह तोड़ा है। तो ये सारी चीज़ें हैं ना, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है इसके अंदर। वो क्यों हुआ है? क्योंकि इसने सच में जो है आपके दिल को तोड़ा है, आपको धोखा दिया है। तो उन सारी चीज़ों की वजह से भी कभी-कभी इंसान जो है मन की चाहतों को बोल नहीं पाता, समझा नहीं पाता, दिखा नहीं पाता, टूट कर रह जाता है कि दिल में क्या है और कह नहीं पा रहा हूँ, है ना। तो इसीलिए हार्ट चक्रा ब्लॉकेजेस यहाँ पर था, नंबर थर्टी एट की एनर्जी आई है, पर हार्ट चक्रा खुलने का कार्ड है ये, है ना, ये खुलने का, ओपनिंग का कार्ड है कि ये व्यक्ति अब जो है एक्सप्रेस कर पाएगा, ये व्यक्ति बता पाएगा आपको, ये व्यक्ति समझा पाएगा आपको। इस तरीके का जो है चेंजेस यहाँ पर होने वाला है। साइकिल बहुत सारी चीज़ें बदल रही है इसके अंदर, इस व्यक्ति के अंदर।
अभी आप समझ लीजिए ना कि इसका दिल एक पिंजड़े में है और उस पिंजड़े से जो है आवाज़ नहीं निकल पा रही। दिल की बातें भी उस पिंजड़े के अंदर है, ख्वाहिशें भी वही पिंजड़े के अंदर जो है दबी हुई है। तो पिंजड़े में है इस व्यक्ति का जो है जितनी भी इच्छा है, फीलिंग्स है, जिसे वो निकाल कर जो है जुबान तक नहीं ला पा रहा या आप तक पहुंचा नहीं पा रहा। पर ये पिंजड़ा खुल चुका है। आपको मैंने समझाने के लिहाज से बताया है कि ये दिल का जो पिंजड़ा है वो खुल चुका है, ताकि ये व्यक्ति आकर जो महसूस कर रहा है वो आकर आपको बता सके खुले दिल से। नंबर नाइन की एनर्जी आई है, एलोननेस का कार्ड आया है, डेफिनेटली अकेला है, है ना। एलोन का मतलब ही अकेला होता है। इस कार्ड को मैं अब ज़्यादा कैसे डिस्क्राइब करूँ। रास्ते में चल रहा है, अकेला फील कर रहा है। ये व्यक्ति सोया हुआ है, अपने आप को अकेला फील कर रहा है। ये व्यक्ति जागा हुआ है, ये व्यक्ति अपने आप को अकेला फील कर रहा है। यानी कि कोई भी सुबह से लेकर रात तक जो, जो भी काम ये करता है, उन सारी चीज़ों में ये व्यक्ति अपने आप को किसी और के साथ महसूस ही नहीं कर पा रहा। इसे लग रहा है कि ज़िंदगी शायद अब ऐसे ही कट जाए, ज़िंदगी शायद हमेशा ऐसे ही ऐसे ही अधूरेपन के साथ कट जाए, क्योंकि मेरा जो पार्टनर है वो मेरे साथ नहीं है, वो मेरे साथ इस अंधेरे जर्नी में भी नहीं है, बुरे वक्त में भी नहीं है, अच्छे वक्त में भी नहीं है। किसी भी पल में आपकी मौजूदगी जो जो है, है ना, वो इस व्यक्ति को महसूस नहीं हो पा रही है और ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा लोनली कह लीजिए, अकेला कह लीजिए, महसूस कर रहा है। <clears throat> पैशन बहुत है आपके लिए। नाइन ऑफ पेंटिकल का जो कार्ड आया था वो यही दिखा रहा था कि कहीं ना कहीं जब कोई किसी पे हमें ना ज़मीन भी दिखता है, आसमान भी दिखता है, सुबह भी दिखता है, शाम भी दिखता है। एक इंसान के अंदर कमियां हो तो भी उन कमियों के अंदर भी इस व्यक्ति को आप में अगर अच्छाई दिखती है तो आप समझ लो कि वो व्यक्ति आपको लेकर कितना ज़्यादा जुनूनी है या पैशनेट है। इस व्यक्ति को आपके हर चीज़ में जो है खूबी नज़र आ रही है, पैशन है कि कैसे भी करके आपके साथ इंटीमेट हो जाए, आपके साथ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन वाली भावना, आकर्षण वाली भावना भी यहाँ पर नज़र आती है, सेक्सुअल इंटीमेसी की भावनाएं भी यहाँ पर नज़र आती है, फिजिकल टच या फिजिकल कॉन्टैक्ट की भावनाएं यहाँ पर नज़र आती है, नज़दीकियाँ बढ़ाने की इच्छा यहाँ पर नज़र आती है। तो बहुत पैशनेट व्यक्ति है ये आपको लेकर, या फिर कह लीजिए कि इस रिलेशनशिप में बहुत रोमांस हुआ करता था। जब आप दोनों थे तो बहुत रोमांस आप दोनों ने महसूस किया है इस रिलेशनशिप में, ये नज़र आया है। चलिए और देखते हैं क्या है आपके लिए।
Darkest fears, look at this guys, look at this, look at this, wow. मैंने आपसे क्या कहा था, एक तरफ इसका मन चाह रहा है कि कैसे करके आपके साथ एक स्टेबल रिलेशनशिप बनाए, एक मजबूत रिश्ता बनाए जहाँ पर आप हो, आपके साथ खुशियाँ हो, है ना, आपके साथ ज़िंदगी भर का रिश्ता ये निभाना चाह रहा है। पर कहीं ना कहीं मैंने आपसे ये भी कहा था कि पर इसके इस इच्छा को जो है डर ने कहीं ना कहीं घेरा हुआ है, क्योंकि इसने आपके साथ क्या किया, टेन ऑफ सोर्ड्स किया। इसने आपको क्या किया, अंतहीन धोखे के सागर में आपको ढकेल दिया, आपकी ज़िंदगी को ढकेल दिया। इसी वजह से इसकी उम्मीदें, आपको पाने की उम्मीदें दम तोड़ रही है। यही कहा था कि नहीं गाइस, देखो वही यहाँ पर आ चुका है कि इस व्यक्ति का के अंदर बहुत सारे सीक्रेट्स है, इस व्यक्ति के अंदर बहुत सारे डर है, ऐसा डर है जो इस व्यक्ति को धीरे धीरे निगल रहा है। एक ऐसे डर के साए में ये व्यक्ति जिंदगी जी रहा है जिससे निकल नहीं पा रहा, और ये डर है उसी धोखे का नाम जो इसने आपके साथ किया है गाइस। इसी वजह से ना इसे बहुत ज़्यादा इसका मन जो है दुखी हो रहा है, है ना, कि मैं तो अब बदल रहा हूँ, मैं सुधरना चाह रहा हूँ, मुझे अपनी गलतियाँ हर चीज़ मुझे याद है कि मैंने किस तरीके से क्या किया था, है ना। पर वही डर इस व्यक्ति के अंदर इतना जो है इतना ज़्यादा स्ट्रांग है कि ये व्यक्ति अपने उस डर से निकल नहीं पा रहा। हार्ट चक्रा भी ब्लॉकेजेस है और डर भी यहाँ पर है, और आपको अपना बनाने का जो ख्वाहिश है कहीं ना कहीं दम तोड़ता हुआ नजर आता है इस व्यक्ति को। पर यहाँ पर पर इस साइकिल ने दिखा दिया है कि नहीं, ऐसी स्टोरी तो नहीं होगी, ये स्टोरी भी बदलेगा। ये जो अभी चल रहा है ना, ये डर चल रहा है, है ना, ये सारी चीज़ें बदलेंगी। क्यों? क्योंकि एक नया कुछ होने वाला है आप दोनों के रिलेशनशिप में, जो साइकिल इसी वजह से आया है, है ना। साइकिल बता रहा है कि अब तो और भी चीज़ें होनी है, बस तुम इंतज़ार करो। अभी तक तो ये व्यक्ति बस आपके लिए आपको कैसे पाना है इस जुनून में है, पर अपने डर की वजह से ये व्यक्ति चुप है, है ना। पर अब तो और भी ऐसी चीज़ें होंगी कि ये व्यक्ति आपके लिए ऐसे कम्प्लीटली ये व्यक्ति पागल हो जाएगा कि कैसे भी करके अब आपको तो अपनाना ही है, चाहे आपके सामने आकर माफ़ी मांग कर हो, आपको मना कर हो, आपको कन्विंस करके हो, आपको अट्रैक्ट करके हो, जैसे भी करके जो है ये व्यक्ति आपको पाने की कोशिश करेगा, क्योंकि इसका पैशन है आप, इसका जुनून हो आप, इसका वो जीवन साथी हो आप जिसकी कल्पना ये व्यक्ति कर रहा है अभी, और आपके जैसा इस व्यक्ति को कोई और नहीं मिल रहा या फिर कह लीजिए नहीं दिख रहा। तो currentfeelings की बात है तो मैसेज हम ज़रूर एक दो निकालेंगे आपके लिए।
It doesn't feel right being apart from you. तो यहाँ पर जो एलोननेस का कार्ड आया था, यहाँ पर जो टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, यहाँ पर जो थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, इन सारी चीज़ों को देखकर ही शायद ये कार्ड निकला है जो ये कह रहा है कि अच्छा नहीं लगता यार तुम्हारे बिना, तुमसे जुदा होकर अच्छा नहीं लगता, तुमसे दूर होकर अच्छा नहीं लगता। क्यों अच्छा नहीं लगता? दिख रहा है ना आपको, ये देखो अच्छा नहीं लग रहा है इस वक्त को आपसे दूर होकर। कहीं ना कहीं इसका मन खोजता है, इसका मन तलाशता है आपको, ढूंढता है आपको, है ना। पर क्या करे, जब गलती की थी है ना, तब तो सोचा नहीं, और आज सोच रहा है तो आप मिल नहीं रहे हो। क्यों नहीं मिल रहे हो? क्योंकि साइकिल आड़े आ रहा है, है ना। यहाँ पर जो है बहुत सारी चीज़ों को इस व्यक्ति को बदलना बदलना है। ये व्यक्ति परफेक्ट नहीं है आपके लिए, कर्मा है कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ आप दोनों के बीच में। तो ये व्यक्ति आपसे कह रहा है कि अच्छा नहीं लगता यार, तुम तुम दूर हो, तुमसे अलग होकर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। तो ये ये व्यक्ति ऐसा सोच रहा है आपके लिए। तो गाइज़ ये थी currentfeelings पर आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है। अगर पसंद आई है तो कमेंट करो, लाइक करो, सब्सक्राइब भी करो अगर मन होता है तो, ज़बरदस्ती नहीं है, है ना। तो इतना कहते हुए चलिए गाइज रीडिंग को मैं कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Guys pile number two, welcome back. तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सैजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस और पाइसेस, जिन्होंने भी चुना है। चलिए देखते हैं फटाफट से कि आपके पर्सन की जो है करंट एनर्जीज अभी क्या है। लाल स्टोन भी यहाँ पर रखा हुआ है, तो देखते हैं वर्तमान भावनाओं का मतलब क्या होता है गाइज। वर्तमान भावना का मतलब ना उसमें पास्ट है ना उसमें फ्यूचर है। जस्ट अभी इस वक्त जब मैं आपसे आपके साथ बात कर रही हूँ, मैं मेरे हाथ में अभी ये कार्ड है, मैं इस कार्ड को अब सफल करूँगी। इस दौरान जब आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो, वो व्यक्ति किस कल्पना में डूबा हुआ है, वो व्यक्ति क्या सोच रहा है, उसके दिमाग में क्या है, उसके मन में क्या है, राइट मोमेंट, ये अब भी इस वक्त की कहानी है। करंट सिचुएशन जिसे हम कहते हैं, करंट एनर्जीज इसे हम कहते हैं। तो इस वक्त इस व्यक्ति का ख्याल क्या है, इन सारी चीज़ों पर हमें चर्चा करनी है, इन, इनके बारे में आपको मुझे बताना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। आप तैयार हो जाइए दुआओं के साथ। मैजिशियन, वाह क्या बात है।
Wheel of fortune, expect the unexpected with आया है व्हील ऑफ फॉर्चून, भाग्य का देवता, भाग्य परिवर्तन होने का समय, divine timing, good luck, good fortune, अच्छी चीज़ों का होने का समय, समय चक्र बदलने का समय। क्या बात है गाइस, दो ऐसे बेहतरीन कार्ड्स आए हैं जो one of the best cards, one of the बेहतरीन जिसे कहते हैं ना कार्ड्स हमें मिले हैं। टू ऑफ फायर यहाँ पर आया है। कोई बात नहीं, आप चाहे जितना कंफ्यूज हो जाओ, फर्क नहीं पड़ता मुझे, क्योंकि आपका समय आ चुका है अब। फोर ऑफ फायर, बॉटम में है मून का कार्ड। देखो मून आया है ना, डरना नहीं है। क्यों? मून भी चला जाएगा। व्हील ऑफ फॉर्चून इससे, इससे कई गुना तगड़ी एनर्जी होती है। तो भाग्य होता है ना गाइस, ये ग्रहण, ये ग्रह का कार्ड होता है और ये तो भाग्य का कार्ड होता है। तो भाग्य के सामने ग्रह कभी भी टिक नहीं पाता। ये अभी छाया हुआ है, चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैजिशियन भी आ गया है। वाह, अच्छा है, बहुत अच्छा। <clears throat> हाथों की लकीरें बदल रही है, किस्मत की लकीरें बदल रही है, बुरा वक्त बदल रहा है, अच्छी चीज़ें आ रही है, अच्छी सोच आ रही है, अच्छा एक्शन आ रहा है। इस व्यक्ति की तरफ से बहुत कुछ आ रहा है गाइज आपकी तरफ। क्या सोच रहा है ये व्यक्ति अभी? अभी तो डर के साए, साए में है, कब्जे में है। मून यही बता रहा है। <clears throat> खुद पर ही शक, शक कर रहा है, खुद के ही काबिलियत पर शक कर रहा है, खुद के ही प्यार पर शक हो रहा है, खुद के ही रिश्ते पर शक हो रहा है। शक ही शक है अभी तो। Star, moon star, oh my god, और मैजिशियन। <laughs> जो मांगा वो मिला। एस ऑफ कप्स, फिर से मून आया है। मून आज की डबल एनर्जी, स्ट्रांग एनर्जी है। बॉटम में लो कर लो बात, चैरिट, यहाँ पर भी मेजर अरकाना, यहाँ पर भी मेजर अरकाना। आप बताओ कौन सा तगड़ा कार्ड है गाइस, कौन जीतेगा यहाँ पर? यहाँ पर जीतेगा लॉर्ड कृष्णा, हमारे कृष्ण भगवान, या फिर यहाँ पर जीतेगा वो ग्रहण, वो काली काली रात, काली अंधेरी रात, जिसे हम कहते हैं मून का ग्रहण, चाँद का ग्रहण, जिसे हम कहते हैं कि भाई हमारा ग्रह जो है वो अभी साढ़े सात ही चल रही है, अभी अच्छा समय नहीं चल रहा है ना, कहते हैं ना गाइस। तो यहाँ पर जीत किसकी होने वाली है गाइस? यहाँ पर जीत सच्चाई की होने वाली है, यहाँ पर जीत धर्म की होने वाली है, यहाँ पर जीत प्यार की होने वाली है। तो चलिए तगड़ी लड़ाई यहाँ पर चल रही है, दो, दो चीज़ों के, दो कह लीजिए ना बहुत पावरफुल, जो है कन, जो बहुत पावरफुल सुप्रीम पावर्स है हमारे यूनिवर्स में, है ना, उनकी जो है दो लड़ाई यहाँ पर चल रही है। तो और जीत किसकी होगी ये आपको पता ही है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपके पर्सन की करंट एनर्जी, जहाँ पर क्या छुपा है।
तो साइन और एलिमेंट में आज आया है एक्वेरियस मेजर अरकाना का पाइसेस, बहुत ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग दो कार्ड्स आए हैं मून के। उसके बाद कैंसर की एनर्जी ज़बरदस्त है क्योंकि यहाँ पर चैरिट की एनर्जी, कैंसर की एनर्जी होती है। इसके अलावा हमारे पास क्या है, वाटर साइन है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। इतने ही साइन और एलिमेंट आए हैं, पता नहीं है आपका चुना हुआ साइन यहाँ पर है या नहीं, पर फिर भी रीडिंग आप देखिए। तो गाइस क्या है इस वक्त की करंट एनर्जीज में क्या दिखता है आपको? तो मैंने आपसे कह दिया ना कि कभी-कभी ना इंसान का बुरा वक्त भी ऐसा होता है ना, बुरा वक्त अगर चल रहा होता है ना तो आप लाख कोशिशें कर लो है ना, अपनी गलतियों को सुधारने की या अपने द्वारा दिए गए एक्शन या फिर अपने द्वारा दिए गए फैसला बदलने की चाहत होते हुए भी कभी-कभी इंसान का बुरा वक्त ऐसे छाया होता है ना कि इंसान कुछ कर नहीं पाता। चाहत होती है पर चाहतों का दम टूट जाता है। और आपके पर्सन की करंट एनर्जीज में तो हम अगर देखें ना तो यहाँ पर देखो क्या है, मून दो कार्ड आया है जो ये बताता है डर के आगे जीत है कहना गलत, मतलब बहुत झूठ हो जाएगा अगर मैं आपसे ये कह दूं कि आपके पर्सन तैयार है, आपके पर्सन रेडी है, वो डर नहीं रहा, वो खौफ में नहीं है, वो इस रिश्ते को लेकर सिक्योर महसूस नहीं कर रहा। ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा ताकतवर है, ये व्यक्ति आपके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, रिश्ते को बचाएगा, ये व्यक्ति किसी भी कीमत पर कहीं पर भी चला जाएगा, आपको हासिल कर लेगा। अगर मैं आपसे ये बात कहूँ ना तो आप समझ लेना कि मैं आपसे झूठ बोल रही हूँ, क्योंकि ये इस व्यक्ति की अभी अवस्था है ही नहीं, अवस्था बदलने वाली है आप, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून आया है, कैंसर आया है, अवस्था बदलने वाली है। पर अभी करंट एनर्जीज में जब आप देख रहे हो कि मैं अपने हाथों को ऐसा कर रही हूँ तो ये व्यक्ति क्या कर रहा है, डर रहा है। आप मेरी आवाज को सुन रहे हो, ये व्यक्ति उधर क्या कर रहा है, सोच तो रहा है रिलेशनशिप के बारे में, बहुत सोच रहा है, पर जितना सोचता है उतना ही डरता है, उतना ही ये व्यक्ति जो है अपने आप में सिमट जाता है। इस व्यक्ति का दिमाग, इस व्यक्ति का एक्शन कुछ भी नहीं होता। इस व्यक्ति को इस रिलेशनशिप में पॉसिबिलिटीज दिखती ही नहीं, इस व्यक्ति को इस संबंध में जो है संभावना दिख नहीं रही है। ये व्यक्ति हद से ज़्यादा ही कमज़ोर, हद से ज़्यादा ही जो है ये व्यक्ति डरा हुआ है। इस रिलेशनशिप को लेकर इतना खौफ क्यों है इस व्यक्ति के अंदर गाइस? आखिर क्या है आप दोनों के बीच में जो मैच नहीं हो रही? आखिर ऐसा क्या है जिसने इसके मन के अंदर साहस के बदले जो है कमजोरियां डाल दी है, वीकनेस डाल दी है, मैं लायक ही नहीं हूँ, मैं कर नहीं पाऊंगा वाली जो है फीलिंग क्यों आ रही है? डबल मून, डबल ग्रहण, लुक एट दिस। ऐसी ऐसी चीजें हैं ना जो मतलब छुपी हुई है, इसने छुपा रखी है आपसे। कई चीजें, कई मसले, कई समस्याएं, कई बातें है ना जो इसकी जिंदगी से जुड़ी हुई है, आपकी जिंदगी से जुड़ी हुई है, आप दोनों के रिश्ते को लेकर जुड़ी हुई है। इसने आपसे कुछ भी सही सही नहीं कहा है गाइज। ये कोशिश कर रहा है कि हर हर शब्द जो है, हर वाक्य जो है, हर प्रॉब्लम जो है वो आपसे हाइड हो जाए, आपसे सीक्रेटली रखा जाए, आपसे छुपा कर रखा जाए। ये व्यक्ति नहीं बता रहा आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में।
पर्दाफाश कहते हैं ना, वो पर्दाफाश यहाँ पर कर ही नहीं रहा ये व्यक्ति। बिहाइंड बिहाइंड द कर्टन्स कहते हैं ना कि पर्दे के पीछे वाला जो है अस्तित्व यहाँ पर चलता हुआ नजर आया है। तो चलिए बात करते हैं कि इस ग्रहण ने क्या-क्या चीज़ें छुपाई हुई है आपसे और क्या-क्या ये व्यक्ति महसूस कर रहा है आपके बारे में। सबसे पहले जो डर यहाँ पर नजर आया है कि किस बात को लेकर ये डरा हुआ है, सहमा हुआ है, बोझ महसूस कर रहा है, इसे क्यों आप दोनों का रिलेशनशिप का रास्ता कठिन नजर आ रहा है, तो उसके पीछे की वजह है फोर ऑफ फायर, वो ऊपर वाला कार्ड, ये वाला। तो ये फोर ऑफ फायर वही है फोर ऑफ वैंड्स की एनर्जी जो ये कह रही है कि तुम्हें अपना बनाने की तो ख्वाहिश बहुत है, है ना, पर तुम्हें अपना कैसे बनाओ। जब आ जाता है बीच में समाज, जब आ जाता है बीच में खून का रिश्ता, जब आ जाता है बीच में दक्षिणानुसी ख्याल, है ना, ऑर्थोडॉक्स जिसे हम कहते हैं ना कि सोलह शताब्दी वाले दिमाग वाले लोग, रूढ़िवादी रूढ़िवादी लोग, है ना, अपने जो है अस्तित्व के खो जाने का डर, अपने समाज के खो जाने का डर, ट्रेडिशन के ख़त्म हो जाने का डर, तो ये जो एक डर है ना, वो डर ही जो है इस व्यक्ति के अंदर छाया हुआ है। और बहुत सारे लोगों ने इसी डर के चलते, इसी बेबसी के चलते, इसी कमज़ोरी के चलते कहीं ना कहीं आत्मसमर्पण समर्पण जो है कर दिया है, परिवार के सामने झुक गया है ये व्यक्ति, कर ली है इस व्यक्ति ने मैरिज। लग रहा है, लग नहीं रहा, हो भी चुका है कई लोगों का कि आपको कमिटमेंट देने से डरा है और जाकर जो है अपना जो है हाथ कह लीजिए, अपना साथ कह लीजिए या झुकना कह लीजिए, आत्मसमर्पण करना कह लीजिए, उसने जाकर किसी और के साथ हो सकता है कि शादी के फेरे भी ले लिए हैं, ऐसा दिखा है गाइस, तो बताना ही पड़ेगा। तो डर की वजह है यही फोर ऑफ वैंड्स। मैरिज को लेकर बहुत डर इस व्यक्ति के अंदर था जो लव मैरिज से जुड़ा हुआ था, और अरेंज मैरिज का प्रेशर यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त अभी भी है। अगर आपके पर्सन की शादी नहीं हुई है तो अब शादी हो गई है तो उसका कर्मा सोच लो कि किसी के साथ था, है ना, आप उसमें अब कुछ कर नहीं सकते हो। अगर उसका मैरिज उसका भाग्य में लिखा हुआ था किसी और के साथ तो आप समझ लो कि ये कर्मा का ही फल था जो आपको मिला है, प्यार का एहसास आपको हुआ है, तो आ, साथ नहीं निभा पाए, क्या पता आपके लिए कोई और बहुत बेहतरीन इंसान आपके लिए ईश्वर ने चुन रखा है, ऐसे हमें उसे देखना है, ठीक है। तो एनीवेज अभी यहाँ पर देखो टू ऑफ फायर आया है जो बता रहा है, टू ऑफ वैंड्स की एनर्जी होती है जो ये बता रहा है कि इंतज़ार आपका ही है, जाना आपके पास ही है, इस, इसको आपके घर का पता भी मालूम है, है ना। आप गूगल में भी देख लेगा तो ये आपके घर के घर के घर के पते को ये ढूंढ लेगा। इस व्यक्ति को अपना मंजिल पता है, अपना प्यार पता है, अपना डायरेक्शन भी पता है, पर इस व्यक्ति को वही वही फिर से वही समंदर दिखता है बीच में कि ये समंदर कब सूखे, ये नदी कब सूखे, आगे जाने का रास्ता कब मिले, मुझे जाना है, मुझे जाने दो। ये व्यक्ति आपकी तरफ आना चाह रहा है पर नहीं आ पा रहा गाइस। इसे अभी भी वही वही डर, कहते हैं ना कि वही खौफ सता रहा है, पर कैसे आए आपके पास, आने का रास्ता बना ही नहीं पा रहा है ये व्यक्ति, जबकि इच्छाएं बहुत है। इच्छाएं तो इतनी है ना कि जिसकी कोई सीमा नहीं है। स्टार का कार्ड यहाँ पर आया हुआ है गाइस। स्टार का कार्ड क्या बता रहा है?
क्या बता रहा है? तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा सुकून। ये व्यक्ति कहीं ना कहीं आपको अपनी जन्नत, आपको अपना सुकून, आपको पाने की ख्वाहिश, आपको अपना बनाने की इच्छाएं रख रहा है गाइस। इस व्यक्ति की बेबसी नजर आती है मुझे यहाँ पर, बहुत ज़्यादा बेबसी नजर आती है। देखो धोखे का कार्ड एक भी नहीं आया, पता नहीं आपके लिए ये रीडिंग है या नहीं, पर इस व्यक्ति ने धोखा नहीं, बेबसी, बेबसी का नाम अगर हम देंगे ना तो शायद इंसाफ होगा। बेबसी की वजह से इस व्यक्ति ने आपको गंवाया है। पाइल नंबर टू, इतना बेबस हो गया है कि एक ईश्वर, एक इंसान ईश्वर के सामने भीख मांग रहा है, ईश्वर के सामने भीख मांग रहा है, चमत्कार कर दो, इच्छाएं पूरी कर दो, सपने पूरे कर दो, इस समंदर को सुखा दो, इस समस्याओं को जो है हटा दो हम दोनों के बीच से, जो दीवार खड़ी है यहाँ पर है ना लोगों की, उस दीवार को हटा दो, कुछ तो कर दो, कुछ अच्छा तो कर दो कि मैं उसके साथ वो कर सकूँ जो मैं कर नहीं पाया, मैं उसके साथ वो कर सकूँ जो मैं सोच भी नहीं पाया। क्योंकि मेरे अंदर हमेशा एक डर सताता है कि मैं उसे पाऊंगा तो कैसे पाऊंगा, मैं उसके साथ ज़िंदगी भर कैसे निभा पाऊंगा, साथ कैसे दे पाऊंगा, जबकि पूरा का पूरा जो दुनिया है इसके खिलाफ है। अभी पूरी दुनिया इसके खिलाफ है, आपके खिलाफ है। तो जब इंसान ऐसी बेबसी के हालत में होता है ना, वो, वो यही करेगा गाइस जो हर इंसान करता है कि हमारे बस की बात नहीं, आप ही कुछ कर दो, चमत्कार तो हो तो बात बने। जिस इंसान की ज़िंदगी में दो दो ग्रहण चल रहा हो, है ना, मतलब पंगा यहाँ पर ऊपर ऊपर जो यूनिवर्स से ही चल रहा है इस व्यक्ति का, बुरा समय ऐसा घिरा हुआ है ना जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। ऐसे वक्त में एक इंसान है जो तारे को देख रहा है कि मेरी ज़िंदगी में तो अंधेरा छा गया, अब कोई तारा टिमटिमा जाए, अब कुछ ऐसा हो जाए कि मुझे जो है इस अंधकार वाली ज़िंदगी से, इस दर्द वाली ज़िंदगी से, इस घुटन वाली ज़िंदगी से मैं निकल पाऊँ। तो this person is seeking for miracle. ये व्यक्ति खुद जो है किसी अद्भुत चमत्कार का इंतज़ार कर रहा है और ईश्वर से मांग रहा है बस एक चीज़, बस एक चीज़, आपके साथ बिगनिंग, आपके साथ प्यार की शुरुआत, आपके साथ एक नया भविष्य ये व्यक्ति ढूंढ रहा है, चाह रहा है आपको प्यार करना, चाह रहा है आपके साथ सुकून भरी ज़िंदगी, आज़ादी भरी ज़िंदगी जीना। पर क्या ये संभव है गाइस? सवाल ये है। संभव इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि मैंने कहा ना कि जब तक ग्रहण नहीं हटेगा तब तक कल्पना ही कल्पना होगी, हकीकत में कुछ नहीं होगा। समझ गए? और यहाँ पर इस ग्रहण को हटा रहा है वो कार्ड है ना जो आया है। मतलब आज मैं चैरिट के बारे में भी आपसे ज़्यादा बात नहीं करूंगी क्योंकि चैरिट से भी बलवान कार्ड होता है व्हील ऑफ फॉर्चून, समझ रहे हो? ये एक्शन लेने में बलवान होता है। तो ये तो हाथों की लकीरें, किस्मत की लकीरें, डिवाइन टाइमिंग, अच्छी चीज़ों के आने का समय, राइट टाइमिंग जिसे हम कहते हैं ना सही समय, उसका कार्ड होता है ये। तो जब तक ये कार्ड नहीं आएगा इंसान कैसे एक्शन लेगा, इंसान कैसे इस डर से निकलेगा, कैसे इंसान बेखौफ होकर फैसला लेगा। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ आज रीडिंग में चैरियट से भी बलवान व्हील ऑफ फॉर्चून है, क्योंकि ये आया है आपके पर्सन के भाग्य में। परिवर्तन हो जाएंगी चीज़ें, फैसले परिवर्तन हो जाएंगे, डर परिवर्तन हो जाएगा, ग्रह नक्ष-, नक्षत्र जो अभी बुरा चल रहा है वो खत्म हो जाएगा। इस व्यक्ति को आशा जगेगी, इस व्यक्ति को, अ, कुछ सूझेगा, इस व्यक्ति का दिमाग काम करेगा, इस व्यक्ति को बुद्धि आएगी, सद्बुद्धि आएगी, है ना। ये व्यक्ति बुरे समय से निकलकर एक नए समय में जा रहा है गाइज, और इस व्यक्ति का भाग्य परिवर्तन हो रहा है, यानी कि जो ये व्यक्ति मांग रहा है वो उसे मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि मैजिशियन भी आ गया है। अब आप जाकर कुछ चीज़ों का मन्नत मांगते हो, ठीक है। अगर आपने सपोज किसी चीज़ का मन्नत मांग रखा है कि अगर मेरा ये इच्छा पूरा हो गया तो मैं ये करूँगी, मैं ईश्वर के सामने जाऊँगी, मैं ये फलाना ये वो करूँगी, ठीक है, आप लोग करते हो। तो आप भी सोच लो कि आपके पर्सन ने भी यहाँ पर आपसे नई शुरुआत के लिए, बिगनिंग के लिए जो है यहाँ पर ईश्वर से मांगा है, और वही चीज़ अगर, अ, व्हील ऑफ फॉर्चून और मैजिशियन के साथ आ जाए तो क्या चमत्कार हो, क्योंकि मैजिशियन बता रहा है, क्योंकि ये भी मैनिफेस्टेशन की एनर्जी होती है, है ना, ये भी मैनिफेस्टेशन की एनर्जी होती है, मांगने वाली एनर्जी होती है। और ये होता है कि तुमने मांगा मैंने दिया, पर मैं कैसे दूंगा, ये एक सस्पेंस है, ये एक सस्पेंस है, समझ गए। आपके पर्सन को खुद को नहीं पता चलेगा कि क्या हो गया, क्यों हो गया, कैसे चमत्कार हो गया। जो इंसान अभी तक डर के साए में ऐसे जकड़ा हुआ है, उसे तो कोई मंजिल दिख ही नहीं रही, वो बस मांग रहा है, ये बस मांग रहा है, पर इसे कल्पना नहीं है कि कभी इसकी इच्छा पूरी होगी, समझ गए। तो इस व्यक्ति को वो मिल रहा है जो इसने मांगा है, पर मिलेगा भी ऐसे कि चमत्कार के ढंग से मिलेगा, अचानक से होगी चीजें इसकी जिंदगी में, घटनाएं सारे के सारे अगर हम देखें ना, कार्ड्स इनके फेवर में निकल कर आए हैं, इनके तरफ निकल कर आए हैं, जो ये बता रहा है कि देख इंसान ना, इंसान का भाग्य कैसे परिवर्तन होता है वो इस रीडिंग से समझ में आता है। जो व्यक्ति अभी तक जो है साहस नहीं कर पा रहा, कमिटमेंट आपको नहीं दे पा रहा, कमिटमेंट से भागता फिर रहा है, डर में जी रहा है, आपको भी जो है डरा कर रख दिया है इस व्यक्ति ने, और उस व्यक्ति की ज़िंदगी में अचानक से है ना भाग्य परिवर्तन हो जाए और जो ये मांग रहा है वो मिल जाए, और ऐसे मिल जाए जो कभी सोचा भी नहीं है, तो सोचो कैसा चमत्कार होगा। उसके बाद आएगा गाइस ये चैरियट, उसके बाद होगा ये चैरियट, समझ रहे हो? यानी कि सब कुछ तुम्हारे लिए, मेरा फैसला तुम्हारे लिए, मेरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए, मेरा कदम तुम्हारे लिए, मेरा, मेरा हर चीज़ तुम्हारे लिए और तुम्हारे साथ ही है। चैरिट ऑफ एक्शन को हम कहते हैं बेखौफी। अभी तो खौफ ही खौफ, खौफ ही खौफ है इस व्यक्ति के मन में, अभी भी डर रहा है। जब आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो ना, ये व्यक्ति डरा हुआ है, रिलेशनशिप के बारे में बहुत सोच रहा है, पर डरा हुआ है, डर ने जकड़ के रखा है।
और ये बेखौफ होकर निकल कर आएगा, क्योंकि यहाँ पर लॉर्ड कृष्णा इस व्यक्ति का साथ देंगे, इस व्यक्ति को आपके साथ लेकर आएंगे, इस व्यक्ति को मजबूर करेंगे कि डर के डर के प्यार नहीं किया जाता, डर से प्यार नहीं होता। प्यार करते हो तो फैसला लेना होगा, प्यार करते हो तो दूसरों को ना कहना सीखना होगा। प्यार अगर किया है तो दूसरों का गुलाम बनना नहीं, बल्कि उस इंसान का साथ देना है जिसे तुम उसी बुरे वक्त में अकेला छोड़ आए हो। तो ये एक्शन चैरिट का एक्शन ये व्यक्ति आने वाले दिनों में लेगा, लेगा और हंड्रेड परसेंट लेगा, क्योंकि भाग्य ही यहाँ पर इनके फेवर में आया है, मैजिशियन इनके फेवर में आया है, स्टार बता रहा है कि तुम्हारी विशेष हम पूरी कर रहे हैं, है ना। इसीलिए ये व्यक्ति आपका है, आपका बनकर रहेगा, पर इस व्यक्ति को आपको थोड़ा सा समय दे दो, मैं यही आपसे कहूँगी, क्योंकि डबल मून यहाँ पर है और डबल मून के साए से इस व्यक्ति को निकलना होगा। तो चलिए देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से क्या है। बहुत ही रूढ़िवादी, ऑर्थोडॉक्स जिसे हम कहते हैं, पुरानी सोच वाले ख़ानदान से जो है बिलोंग करता है ये व्यक्ति गाइस। चाहे जितना एजुकेटेड क्यों ना हो, इसका परिवार जितना पढ़ा लिखा क्यों ना हो, उस सोच से परे निकल ही नहीं पाते ये लोग, ऐसा दिख रहा है मुझे। तो ऐसे माहौल में डरेगा इंसान ज़रूर, क्योंकि लड़ाई किसके साथ है? अपनों के साथ है। एक्सपीरियंसिंग का कार्ड आया है, बिल्कुल अनुभव हो रहा है हर चीज़ का, दुख का, सुख का, स्ट्रगल का, है ना, हर चीज़ का अनुभव इस व्यक्ति को हो रहा है अभी। इसकी करंट एनर्जीज में भी ये दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा सोचता है ये व्यक्ति, बहुत महसूस करता है ये व्यक्ति कि चीज़ों को कैसे होना था और कैसे जो है ज़िंदगी जा रही है, आपके बिना कैसे जा रही है, है ना, खौफ में जा रही है, डर में जा रही है। लोगों ने डरा रखा है, धमका रखा है आपके पार्टनर को गाइस, धमका रखा है, मैं यही कहूँगी, बहुत है, बहुत धमकाया गया है। एनर्जी चेक कर लेते हैं। The garden and the gate, देखो आपके और इनके बीच में जो एक दीवार है वो दीवार ऑलरेडी यहाँ पर नज़र आ चुकी है।
पर दीवार के उस पार क्या है? दीवार के उस पार है मिलन, दीवार के उस पार है। अब अभी आपके पर्सन में वो हिम्मत भी नहीं है ना कि इस दीवार को छलांग मारकर आपकी तरफ आ जाए, आपके साथ घर बसा सके, आपके साथ दुनिया बसा सके। चाहत है, खड़ा है यहाँ पर, पर फिर भी इसको यहाँ पर भी वही दीवार नजर आ रही है जो यहाँ पर टू ऑफ फायर में नजर आया था, डर नजर आया था, समंदर नजर आया था, अब यहाँ पर दीवार नजर आई है। तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा बीच में कुछ तो है गाइज, कुछ तो कहते हैं ना कि कुछ तो गड़बड़ है, गड़बड़ तो है, बहुत बड़ी गड़बड़ है। और आपके पर्सन में वो ना तो इसे वो सीढ़ी मिल रही है इस दीवार को लांघने की, ना वहाँ पर इसे जाने का हौसला मिल रहा है। पर दूसरी तरफ इसके लिए एक खूबसूरत जीवन, एक खूबसूरत जो है समय इसका इंतज़ार कर रही है। और ये व्यक्ति डेफिनेटली इस छलांग को जो है करेगा ही, ये, ये इस दीवार को पार करेगा, क्योंकि यहाँ पर आ चुका है चैरिट। ये चैरिट ही है ये छलांग लगाने की वो सीढ़ी है ना, जो इसे अभी समझ नहीं आ रहा, इसे कुछ सूझबूझ नहीं रहा, पर चैरिट इसे वो छलांग भी लगवाएगा, क्योंकि इसे वो करना ही है, ठीक है। क्योंकि दूसरी तरफ इनका भविष्य है आपके साथ, दूसरी तरफ इनका प्यार है जो किसी कारणवश जो है अभी इसे मिल नहीं पा रहा। तो चलिए एक आपके लिए गाइडेंस निकालते हैं और मूव। तो यहाँ पर मूव की एनर्जी आई है, डेफिनेटली ये आपके लिए एनर्जी निकल कर आई है जो ये बता रही है एक जगह पर स्थिर होकर नहीं रहना है, मूवमेंट चाहिए। आप एक जगह पर क्या है, ये हैंगमैन की एनर्जी मुझे नजर आ रही है गाइज, जो ये बताती है कि हिलना डुलना नहीं है, बात करना नहीं है, कुछ काम करना नहीं है, सोचते रहना है, दिन भर खाना नहीं खाना है, अपने शरीर को आलस्य से भर चुके हो, अपने शरीर को स, हमारा शरीर भी मशीन ही होता है गाइज, अगर उससे हम काम ना करें ना, मूवमेंट ना होना तो उसमें जंग लग जाएगा, खराब हो जाएगी आपकी मैकेनिकल चीज़ें। तो इसी वजह से ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि थोड़ा निकलो, मूव हो, अपने लाइफ को थोड़ा सा चेंज करो, बदलने की कोशिश करो, मूवमेंट यहाँ पर चाहिए। तो आपके लिए एक गाइडेंस निकल कर आई है, मूव की एनर्जी, हिलो डुलो निकलो, घर पे स्थिर होकर मत बैठो, अपने आप को हैंगमैन की एनर्जी में बिल्कुल मत रखो, यू हैव टू मूव. हाथ पैर चलाना ज़रूरी है गाइज, वरना जंग लग जाएगा, आपसे मैं ये कह रही हूँ, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं मैसेज की रीडिंग हमें करनी है। एक मैसेज इस डेस्क से मैं लूँगी और दूसरे डेस्क से भी लूँगी। <clears throat> currentfeelings में मैसेज तो बनता है।
Reaching conclusion, wheel of fortune क्या लेकर आ रहा है? कंक्लूजन लेकर आ रहा है, फैसला लेकर आ रहा है। बहुत जल्द आप और आपके पार्टनर एक फैसला ले रहे हो। यहाँ पर फैसले की घड़ी आ चुकी है। व्हील ऑफ फॉर्चून ऑलरेडी बता ही चुका था कि फैसले का समय आ चुका है, अच्छी चीज़ों का समय आ चुका है। और यहाँ पर आप और आप दोनों का रिलेशनशिप जो है अब ऐसे कगार पर पहुँच गया है जहाँ पर या तो आर होगा या फिर पार होगा। या, और मैं देख रही हूँ कि जहाँ तक यहाँ पर यस ही होगा, क्योंकि समय आ चुका है, फैसले की घड़ी आ चुकी है, रिलेशनशिप को मंजिल तक पहुँचाना है, कैसे पहुँचाना है, ये सारी चीज़ें अब जो है आप दोनों को फैसला मिल जाएगा गाइस। आपके पर्सन की तरफ से आपको एक कंक्लूजन मिल रहा है। I don't desire anyone the way I desire you. तो इन्होंने बहुत सीधी सीधी तरीके से, सादगी से इन्होंने कह दिया है कि मैंने जो भी चाहा आज तक जीवन में, मैंने मेरी जितनी भी ख्वाहिशें रही है, शायद तुम्हारे, तुमसे बड़ी या तुम्हारे जैसी ख्वाहिश मुझे आज तक कभी किसी की हुई नहीं है। ये व्यक्ति आपको इतना ज़्यादा डिज़ायर करता है, इसकी आत्मा से ये व्यक्ति आपको माँगता है, और शायद वो ना मिल पाना भी एक, एक अजीब सा दर्द इस व्यक्ति को देता है कि जिसे सबसे ज़्यादा चाहा है, जिसे सबसे ज़्यादा लाइफ में पाने की कोशिश की है, जिससे प्यार किया है, और उसी व्यक्ति को अगर हम नहीं पाते, उसी व्यक्ति को अगर हमें गंवाना पड़ता है, तो सोचो कि उस व्यक्ति से तो उसकी आधी, आधी ज़िंदगी, आधा इच्छा ही ख़त्म हो गया है, मर चुकी है उसकी डिज़ायर्स। तो ये व्यक्ति आपसे खुले शब्दों में कह रहा है कि जितना मैंने तुम्हें चाहा है या तुम्हें पाने की इच्छाएं मेरे अंदर जितनी है, है ना, उतनी तो मैंने कभी किसी और के लिए वो चीज़ें महसूस ही नहीं की, किसी और को पाने की इच्छा कभी मुझे हुई ही नहीं। तो इस तरीके से ये व्यक्ति आपको डिज़ायर करता है, आपको चाहता है, आपको माँगता है, आपको पाना चाहता है। तो गाइस पाइल नंबर टू, ये थी आपके पेरेंट की बहुत, आपके पर्सन की बहुत ही दयनीय अवस्था, जहाँ पर दो ग्रहण चल रहे हैं, जहाँ पर इसकी इच्छाएँ, इसका जो, इसका जो चॉइस है, आप थे वो चॉइस, इसका, इसका जो, जो भी मैनिफेस्टेशन है वो पूरा नहीं हो पा रहा। डर यहाँ पर बहुत ज़्यादा समाया हुआ है। पर व्हील ऑफ फॉर्चून ने एक बहुत बड़ी उम्मीद हमें दी है कि ये व्यक्ति बदलेगा, बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन होंगे, अच्छी चीज़ें होंगी आप दोनों के रिलेशनशिप में। और ये व्यक्ति आपको आज भी चाह रहा है क्योंकि डिज़ायर करता है आपको। तो ये थी इनकी करंट एनर्जीज। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइस तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।